गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Abhilash फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक new video लेके। ये वीडियो मेरे लिए पर्सनली बहुत ख़ास रहा है क्योंकि मैंने इस प्लांट का पूरा journey dhikaya है इस video में। इसके Bulb से लेके इसके flower तक मैंने सब कुछ इस video में दिखाया है, तो इस video को आप end tak jarur dhekiyega। और हाँ, मेरे channel को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे channel को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आए तो आपको सबसे पहले मिले। देखिए, ये जो प्लांट है बहुत ही खूबसूरत सा flower वाला प्लांट है। ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट के अंदर आता है। इसका नाम है Asiatic lily या लिलियम। इसमें और भी वैरायटीज़ आती है, ओरिएंटल lily, ब्ला ब्ला बहुत सारी आती हैं, लेकिन मेरे पास ये Asiatic lily, lily ही है। मैंने इसके पांच Bulb लेके आए थे, लेकिन मैंने एक Bulb अपने दी को दे दिया, रिलेटिव को दे दिया, और, अ, बचे इसमें चार Bulb. चार Bulb में हुआ ये कि एक जो प्लांट था उसमें ब्लूम्स हुए ही नहीं, और बाकी के जो तीन, अ, प्लांट है उसमें ब्लूम हुए। एक में, अ, ब-, एक बर्ड ख़राब हो गया और बाकी दो में ये बहुत ही सुंदर सुंदर बर्ड हैं। फिर भी मैं काफ़ी सेटिस्फाई हूँ क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैं ग्रो किया हूँ और मुझे रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिला। मैं बहुत ही खुश हूँ इस प्लांट को लगा के। और सच मानिए, ये प्लांट जितना video में खूबसूरत दिख रहा है, सामने से उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत है। मैंने उम्मीद किया था कि अलग-अलग कलर मिलेगा, लेकिन yellow is the best I think. बहुत ही सुंदर और बहुत ही वाइब्रेंट दिख रहा है। चलिए इसे ग्रो करना सीखते हैं। देखिए, ग्रो करने के लिए मैंने लिया है ग्रो बैग। ये बारह बाई सोलह वाला ग्रो बैग है, काफ़ी बड़ा ग्रो बैग है। और देखिए, ये पांच Bulb मैंने लेके आया था नर्सरी से आ-, आज से ठीक दो महीना पहले। और ये जो Bulb है आपको, ये आपको सिक्सटी रुपीज़ ईच करके मिल जाएगा। और कभी भी Bulb सेलेक्ट करें तो जहाँ पे एज ए not दिख रहा हो आपको, जहाँ पे आपको दिख रहा है कि जिससे, अ, प्लांट, न्यू प्लांट निकलने वाला है, वो वैसा Bulb ही आप ढूंढ के लेके आइए। बिना नॉट निकलने वाला Bulb लेके नहीं आइए, क्योंकि अगर वो लेके आएंगे तो क्या होगा, शायद वो ग्रो ना करे और आपका Bulb भी ख़राब हो जाए और आपका पैसा भी वेस्ट हो जाए। तो बेटर है आप अच्छे Bulb ढूंढ के लाइए। सॉइल मीडिया बहुत सिंपल लेना है, किसी भी Bulb वाले प्लांट को ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है। आपको थोड़ा सैंडी सॉइल लेना है, क्योंकि सैंडी सॉइल लेने से क्या होगा, पानी स्टोर नहीं होगा, और पानी अगर स्टोर नहीं होगा तो बल्ब्स रॉट नहीं होंगे, रॉट मतलब ख़राब नहीं होंगे। तो बेटर है आप थोड़ा सा सैंडी सॉइल लीजिए, सॉइल वेल रिच लीजिए, क्योंकि इसमें बार बार फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस रहा है बिना फर्टिलाइज़र के बहुत अच्छा ब्लूम्स हुए हैं। तो बेटर है कि आप फर्टिलाइज़र इसमें कुछ भी मत डालिए। एक ही बार अगर आप प्लांट का, अगर आप सॉइल तैयार कर रहे हैं प्लांट के लिए, तो बहुत ही अच्छी सॉइल, वेल रिच सॉइल तैयार कीजिए। Fifty percent compost, sorry, forty percent soil, twenty percent sand, thirty percent compost और टेन परसेंट मैंने इसमें वो मिलाया, अ, राइस हस्क। आप कोकोपीट स्किप कीजिएगा, कोकोपीट मत मिलाइएगा, आप उसमें सॉइल मिलाइएगा सिर्फ। कोकोपीट से क्या पानी होल्ड रहेगा और बल्ब्स ख़राब हो सकते हैं। चलिए हम इस प्लांट की रिपोर्टिंग कर लेते हैं। रिपोर्टिंग बहुत सिंपल तरीके से करनी है, जैसे हर प्लांट की जाती है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा इसका जो राइजिंग नोड है, जो जहाँ से प्लांट निकल रहा है, उसको आपको ढकना नहीं है, उसको आपको बिल्कुल भी बंद नहीं करना है, उसको आपको विजिबल ऑल द टाइम होना चाहिए।
और इस वजह से ही ये प्लांट ग्रो कर पाएगा। अगर आप अंदर ढक देंगे तो शायद ढंग से ग्रो ना कर पाए, और अगर ग्रो कर भी जाए तो उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। बट मैंने इस बार इस बार इसको थोड़ा हल्का सा ही मैंने इसको ढका है और अच्छे से आपको वाटरिंग एक बार कर देनी है। उसके बाद मुझे तो वाटरिंग करने की ज़रूरत ज़्यादा पड़ी नहीं इसमें, क्योंकि ऑब्वियसली मैंने ग्रो बैग में ग्रो कर रहा हूँ और जो बल्ब्स होते हैं flower बल्ब्स, उनको ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है। एक बार अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए और आप आराम से प्लांट को रहने दीजिए और धीरे धीरे करके ग्रो करेगा, धीरे धीरे करके इसमें जो धीरे धीरे इसमें बढ़ते जाएगा। बहुत ही अच्छा प्लांट है, बहुत ही इस बार मैं थोड़ा सा चाह चाह रहा था कोई डिफरेंट मिले और Asiatic lily में ग्रो कर रहा हूँ। मुझे तो काफ़ी खुशी मिली इस प्लांट को ग्रो करके। देखिए मैंने इसको अच्छे से प्लांट को लगा दिया है, अच्छे से इसको हर जगह से सॉइल से ढक दीजिए, हर जगह सॉइल में कवर कर दीजिए। और अब आपको करना क्या है, करना ये है ऐसी जगह प्लेस की जहाँ पे इसको अच्छी सनलाइट मिले। अच्छी सनलाइट मिलेगी तो ये प्लांट बहुत अच्छे से बढ़ेगा और बहुत ही अच्छे से इसमें ब्लूम्स खिलेंगे। लेकिन हाँ, आपको ध्यान ऐसे रखना कि आपको पॉटिंग ऐसी ही करनी जैसे मैं कर रहा हूँ, क्योंकि आप इसका जो राइजोम है उसको ज़्यादा अंदर तो ढक नहीं सकते। हल्का हल्का आप इसको प्रेस कर दीजिए, हल्का हल्का सपोर्ट दे दीजिए ताकि जो प्लांट्स है वो टेढ़े ना हो जाए। हालांकि प्लांट निकलने के बाद थोड़े बहुत टेढ़े हो ही जाते हैं, आपको आपको स्टिक का सहारा देना पड़ेगा, लेकिन आप लगाते वक्त बहुत अच्छे से लगाइए ताकि इसमें टेढ़ा होने के चांसेस ना हो। और मेरा ये रिपोर्टिंग कंप्लीट हो गया। मैं ये ग्रो बैग में ग्रो कर रहा हूँ, आप चाहें तो लंबे वाले कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं या आप एक सेपरेट सेपरेट करके भी ग्रो कर सकते हैं। और हाँ, इन पांचों के बीच में डिस्टेंस आपको करीबन तीन से चार इंच का गैप ज़रूर रखना है। एकदम पास पास आप बल्ब्स को नहीं लगा सकते। पास पास लगाएंगे तो क्या जो जो न्यूट्रिशन है वो सब बल्ब्स को अच्छे से नहीं मिलेगा और प्लांट आपके अच्छे से ग्रो नहीं होंगे। अब देखिए इस प्लांट का अपडेट, ये कुछ दिनों बाद का अपडेट है, मैं बताता हूँ आपको कितने दिन बाद का अपडेट है। ये 23 डेज़ के बाद का अपडेट है। देखिए प्लांट थोड़े थोड़े ग्रो हो गए हैं और इसके lily के जो जो Asiatic lily के जो प्लांट्स होते हैं वो ऐसे ही दिखते हैं ग्रो होते हुए। ये मैंने वाटरिंग किया था उसको और ये धीरे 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 ग्रो हो रहे हैं। अभी भी ये पूरी फ्रेश पोजीशन में नहीं आए हैं, इनको वक्त लगेगा, काफ़ी वक्त लगेगा। चलिए फिर देखते हैं। ये मेरा है ट्वेंटी एट डेज़ का अपडेट। ट्वेंटी एट डेज़ बाद ये प्लांट थोड़े बल थोड़े बड़े हुए हैं और इसमें बर्ड्स दिखना स्टार्ट हो गया है। बर्ड्स दिखना स्टार्ट हो गया है मतलब आपको समझ आ जाएगा कि इसमें कितने ब्लूम्स आने वाले हैं। लेकिन एक प्लांट में मेरे ब्लूम नहीं खिला, उसमें कोई भी बर्ड्स नहीं आए। अभी प्लांट आपको बिल्कुल स्ट्रेट दिख रहा है, आप चाहें तो अब स्टिक का सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप स्टिक का सपोर्ट नहीं करेंगे तो भी चलेगा आपको, लेकिन अच्छे सॉइल से प्रेस करना है। मैं अच्छे से सॉइल से प्रेस कर दिया ताकि मेरे प्लांट सीधे सीधे बढ़े, लेकिन फिर भी बड़े होने के बाद तो थोड़े झुक ही जाते हैं। ये कुछ दिनों के, कुछ I mean thirty three days के बाद का अपडेट है। प्लांट थोड़े और बड़े हो गए और इसमें बर्ड्स भी आ गए हैं।
बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। मुझे तो प्लांट का देख के इसकी लीव्स पैटर्न इतने सुंदर है कि बहुत ही सिंपल सा लीव है, नो केयर, बिल्कुल केयर नहीं करना है आपको, बस आप लगा के इस प्लांट को भूल जाइए, लगा के भूल जाइए, प्लांट ऑटोमेटिक बड़ा होता जाएगा और आपको एक, एक दिन आई मीन अराउंड दो महीने बाद आपको इसमें बहुत ही सुंदर सा ब्लूम्स देखने को मिलेगा। मुझे तो एक ही कलर के सारे ब्लूम्स मिल गए, आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर के भी मिल सकते हैं। हालांकि मेरे लोकल नर्सरी में पहली बार ही मुझे मिला है क्योंकि मुझे जल्दी मिलता नहीं है यहाँ पे और मैं और जगह से लेना मैं भूल गया, तो मैंने सोचा चलो इस बार पाँच ही ग्रो करके देखते हैं, आई मीन चार, एक तो एक तो मैं दे दिया उनको। ये थर्टी नाइन डेज़ का अपडेट है, बर्ड्स थोड़े और बड़े हो गए हैं, लेकिन बर्ड्स अभी भी इतने बड़े नहीं हुए कि इसका ब्लूम्स खिल सकें। बर्ड्स को खिलने के लिए अभी भी बहुत वक्त है। एटलीस्ट जो flower के जो बल्ब्स होते हैं, जो लिलियम के बल्ब्स, देखिए इसमें जो बर्ड्स है अभी भी नज़र नहीं आ रहा है। ये प्लांट में मेरे जो है फोर्थ वन में उसमें बल्ब्स नहीं खिला, आई मीन उसमें बर्ड्स नहीं आए, बर्ड्स आए बहुत छोटे छोटे लेकिन वो पीले होकर गिर गए। तो ये मेरा लिलियम के जो प्लांट्स हैं ये अराउंड थर्टी नाइन फोर्टी डेज़ के हो गए हैं। फोर्टी डेज़ के होने के बाद मैंने इसमें कोई भी कंपोस्ट नहीं दे रहा हूँ, कुछ कंपोस्ट मैंने नहीं दिया है। जो मैंने रिपोर्टिंग के वक्त जो मैंने वर्मी कंपोस्ट या मैंने काउडंग कंपोस्ट जो मिलाया था उसी के बेस पे प्लांट अभी भी सर्वाइव कर रहा है। ये है उसका अराउंड फिफ्टी फाइव डेज़ का अपडेट है, ये सॉरी फोर्टी एट डेज़ का अपडेट है। फोर्टी एट डेज़ के अपडेट के बाद ये प्लांट और बड़े हो गए। कुछ धनिया के सीड्स आ गए थे इसमें, धनिया के सीड्स भी ग्रो हो गए और बर्ड्स थोड़े और बड़े हो गए। और बर्ड्स बड़े होने के बाद अभी भी इनका साइज़ बड़ा होना बचा है। ये अभी बहुत छोटे हैं, अभी इससे काफ़ी बड़े होंगे। आपको बर्ड्स देख के समझ में आ रहा है कितने ब्लूम खेलने वाले, एक में तीन, एक में दो। ये मेरा फिफ्टी फाइव डेज़ का अपडेट है। फिफ्टी फाइव डेज़ के बाद प्लांट बहुत अच्छी कंडीशन में, देखिए इसमें बर्ड्स नहीं बने और बाकी में बर्ड बने। बर्ड जस्ट आई मीन इनका जो कंडीशन है जस्ट खिलने ही वाले हैं, कुछ दिन में बर्ड्स पूरी तरीके से खिल जाएंगे। और ये बर्ड यकीन मानिए बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं, बहुत ही सुंदर। ये इनका सिक्सटी फाइव डेज़ का अपडेट है। सिक्सटी फाइव डेज़ में प्लांट के जो बर्ड्स है पूरी तरीके से खिल गए हैं और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। आई होप इस प्लांट का आपको पूरा journey बहुत देखने में बहुत ही अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा है तो मेरे channel को आप subscribe तो कर ही लिए होंगे, और अगर आपने नहीं किया है तो कर लीजिए। और हाँ, video को like ज़रूर कीजिएगा एंड हाँ, share करना ना भूलिएगा। और हाँ सॉरी और हाँ बोल रहा हूँ, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये प्लांट आपको कैसा लगा और नेक्स्ट video किस पे चाहिए ये भी बिल्कुल बताइएगा आप। Thank you so much.